चलिए तो अब नया चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो नया चैप्टर जो हमारा है वो है बायोलॉजी का लाइफ प्रोसेसेस। लाइफ प्रोसेसेस, ठीक है। तो असल में सबसे पहले चैप्टर की ये समझते हैं कि चैप्टर कहता क्या है, लाइफ प्रोसेसेस। देखिए, लाइफ प्रोसेसेस समझने से पहले ये समझते हैं कि असल में अगर आपसे पूछा जाए या फिर आपको एक ऑर्गेनिज्म दे दिया जाए और बोले कि भाई आप बताइए इनमें से क्या ये क्या ये लिविंग है या फिर नॉन लिविंग है, क्या ये अभी ज़िंदा है या फिर मर चुका है, अगर ऐसे तरीके के अगर सवाल आपसे पूछे जाए तो आप किस तरीके से जज करेंगे, ठीक है। तो दो मिनट के लिए सोचिए और अपनी कॉपी में एक बार लिखिए कि भाई आप किन किन क्राइटेरिया के बेसिस पे आप ये कर पाएंगे जज कि भाई असल में वो जो आपको ऑर्गेनिज्म दिया गया है वो अभी ज़िंदा है या मर चुका है। तो चल चलिए, होपफुली आपने गेस कर लिया होगा, ठीक है। तो जब ये बात आती है, जब आपसे ये पूछा जाता है कि असल में वो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है क्या वो अभी ज़िंदा है या मर चुका है, तो सबसे मेन क्राइटेरिया जो हमारे दिमाग में, हम सब के दिमाग में आता है, वो आता है मूवमेंट, कि क्या वो ऑर्गेनिज्म मूव कर रहा है। अगर वो ऑर्गेनिज्म मूव कर रहा है तो हम सिंपल बोल देंगे कि हाँ ये अभी ज़िंदा है, ठीक है। बट अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर वो ऑर्गेनिज्म सो रहा है तो आप किस क्राइटेरिया के बेसिस पे जज करेंगे? होपफुली कईयों का मतलब मूवमेंट होगा, movement is the major criteria, ठीक है। ये ऐसा नहीं है कि मूवमेंट क्राइटेरिया नहीं है, movement is the major criteria, but सिर्फ मूवमेंट ही क्राइटेरिया होना ये गलत है, ठीक है। तो और क्या-क्या चीज़ें हो सकती है? तो सबसे मेन चीज़ आती है आपकी लाइफ प्रोसेसेस, कि क्या उसके अंदर कुछ ऐसी प्रोसेसेस चल रही है जिसकी वजह से वो लिविंग है। जैसे कि लाइफ प्रोसेसेस का मेरा मतलब है क्या वो सांस ले पा रहा है, जैसे कि अगर वो सो रहा है, ठीक है, तो तब तो मूव नहीं कर रहा, तो आप कैसे बोलोगे कि वो जिंदा है मरा है? तो आप उसकी ब्रेथ चेक करोगे कि क्या वो सांस ले पा रहा है या फिर नहीं ले पा रहा, ठीक है। तो वो आपका प्रोसेस आ जाती है respiration. Respiration is a type of life processes, ठीक है। तो लाइफ प्रोसेसेस सबसे पहले क्या-क्या होती है, जैसे कि आपकी, आ, हो गई रेस्पिरेशन, ठीक है, रेस्पिरेशन हो गई, या फिर, अ, सर्कुलेशन, जो ब्लड का सर्कुलेशन होता है, ठीक है, सर्कुलेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, ठीक है, इतनी भी ये रिप्रोडक्शन हो गया, ठीक है, ये जो सारी की सारी प्रोसेसेस है और, और भी जा सकती है, ठीक है, बहुत सारी प्रोसेसेस है। तो इन सारी प्रोसेसेस को हम बोलते हैं लाइफ प्रोसेसेस, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आपसे बोला जाए कि भाई क्या आप अगर पहचानना है कि वो ऑर्गेनिज्म लिविंग है, अभी, अ, अलाइव है या डेड है, तो आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप मूवमेंट के बेसिस पे जज करेंगे, आप लाइफ प्रोसेसेस के बेसिस पे भी जज करेंगे। तो लाइफ प्रोसेसेस की डेफिनेशन देख लेते हैं। तो डेफिनेशन है all the processes like respiration, digestion, which together keep the living organism alive and perform the various job are called life processes. ठीक है, सिंपल जो एसेंशियल है आपकी बॉडी के लिए कि अगर आपकी लाइफ प्रोसेसेस काम करना, अगर आप सांस लेना बंद कर देते हैं तो हो सकता है आप मर जाए। ठीक है, आप अगर ब्लड का सर्कुलेशन बंद कर देते हैं तो हो सकता है आप मर जाए। ठीक है, एक्सक्रीशन बंद कर देते हैं तो अंदर टॉक्सिक ही टॉक्सिक बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो हो सकता है कि आप मर जाएं। तो लाइफ प्रोसेसेस एक तरीके से एसेंशियल पार्ट है आपकी जीने के लिए। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये लाइफ प्रोसेसेस की डेफिनेशन है। ठीक है, अब देखिए लाइफ प्रोसेसेस हो रही है तो आपकी बॉडी में लाइफ प्रोसेसेस जब आप आ, मतलब जो सारी की सारी ये लाइफ प्रोसेसेस है ये चल रही है, तो आप ये सोचिए कि ये अपने आप तो नहीं चल सकती। जैसे अगर कोई भी चीज़ प्रोसेस कर रही है, अगर लेट से आप दौड़ रहे हैं तो दौड़ने के लिए आपको कुछ ना कुछ ऐसी एक चीज़ चाहिए जो जिसकी वजह से आप दौड़ पाएंगे। ठीक है, जैसे कि आपको क्या चाहिए, आपको एनर्जी चाहिए। तो लाइफ प्रोसेसेस करने के लिए भी आपको एनर्जी चाहिए होती है। तो एनर्जी कहाँ से आएगी आपको? एनर्जी आएगी फूड से, जो आप फूड खाते हैं। ठीक है, तो बायो में क्या होता है, बायो में आप डायरेक्टली फूड नहीं बोलते हैं, आप उस चीज़ को बोलते हैं न्यूट्रिशन। ठीक है, तो न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन, अब देखिए न्यूट्रिशन की पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। सिंपल एक तरीके से मैं बोलता हूँ कि बायो में आप जो फूड होता है ना, फूड को ही न्यूट्रिशन बोलते हैं। अब इसकी डेफिनेशन देखिए, the process of providing और obtaining the food necessary for health and growth is termed as nutrition. ठीक है, सिंपल जो आप खाना खाते हैं जिसकी वजह से आपको अपनी नेसेसरी हेल्थ एंड ग्रोथ आपकी जिससे बन सके, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं न्यूट्रिशन। सिंपल खाना खाने को इतनी लंबी चौड़ी हम डेफिनेशन देख रहे हैं, इसको सिंपल वर्ड्स में बोले तो सिंपल फ़ूड जो आप खाना खाते हैं। अब देखिए, आप खाना खाते हैं तो आपने देखा होगा कि कई लोग हमारी सोसाइटी में कई लोग होते हैं जो सिर्फ नॉन वेजिटेरियन है, कई लोग हैं जो वेजिटेरियन है, कई लोग हैं जो वीगन है, ठीक है। तो इसके भी टाइप्स आ जाते हैं। तो उसी तरीके से आपके मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन भी है। मोड्स न्यूट्रिशन के भी अलग-अलग टाइप्स है ऑर्गेनिजम्स के हिसाब से। मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन, तो मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन में क्या होता है, सबसे पहले मेजरली अगर हम मोटा-मोटा देखें तो मोटा-मोटा आपके ऑर्गेनिजम्स दो तरीके के मोड ऑफ न्यूट्रिशन यूज़ करते हैं। क्या-क्या? सबसे पहला तो आता है आपका ऑटोट्रॉफिक, ठीक है, और दूसरा होता है आपका हेटेरोट्रॉफिक, ठीक है। तो ये मोटा-मोटा है। ऑटोट्रॉफिक आपको पता है जो लोग अपने खुद खाना बनाते हैं, हेटेरोट्रॉफिक जो दूसरों पे डिपेंड करते हैं। अब देखिए ऑटोट्रॉफिक भी आपके दो तरीके के हैं, ठीक है। क्या-क्या? जैसे कि अगर ऑटोट्रॉफिक में अगर वो ग्रीन प्लांट है तो वो किससे अपना खाना बनाएगा? वो बनाएगा with the help of photosynthesis, ठीक है। वहीं अगर मैं बोलूँ कि वो ऑटोट्रॉफिक, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ ऑटोट्रॉफिक जो मतलब सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो ऑटोट्रॉफिक में आते हैं वो ग्रीन ही कलर के हो, ऐसा ज़रूरी तो नहीं है। जो ग्रीन कलर के वो तो फोटोसिंथेसिस से अपना खाना बना देंगे, बट जो ग्रीन कलर के नहीं है वो कैसे बनाएंगे? जैसे बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया एक ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन फॉलो करता है, बट बैक्टीरिया का अगर आप कलर देखें तो वो ग्रीन नहीं है, और ग्रीन नहीं है तो उसके पास क्लोरोप्लास्ट नहीं है, क्लोरोफिल नहीं है, तो क्लोरोफिल नहीं है तो वो खाना फोटोसिंथेसिस से तो बना नहीं सकता, तो कैसे बनाएगा? तो वो कुछ केमिकल्स यूज़ करते हैं, तो उन टाइप के प्रोसेस को हम बोलते हैं कीमोसिंथेसिस, ठीक है। तो कीमोसिंथेसिस के बारे में अभी आपको इस आपके सिलेबस में इतना नहीं है और आपको इतना पढ़ना भी नहीं है, ठीक है। सिर्फ फोटोसिंथेसिस के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना है। और अब अगर हम हेटेरोट्रॉफिक की बात करें तो हेटेरोट्रॉफिक में आपके तीन तरीके के होते हैं। एक तो होता है आपका होलोजोइक, होलोजोइक, एक होता है आपका सैप्रोफिटिक, ठीक है, और एक होता है आपका पैरासिटिक, ठीक है। ये तीन तरीके के आपके हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है। अब देखिए, अब अगर हम होलोजोइक की बात करें तो होलोजोइक नाम सुनने में तो अजीब सा लग रहा है कि हमने सुना ही नहीं है, बट असल में होलोजोइक के खुद के तीन पार्ट्स हैं और ये नाम आपने पक्का पक्का सुने होंगे। देखिए, सबसे पहला है आपका कार्निवोरस, ठीक है, फिर हर्बीवोरस, फिर ओमनीवोरस, ठीक है, ये सारे के सारे जो आते हैं होलोजोइक के पार्ट है। अब देखिए जब कार्निवोरस की बात करते हैं तो कार्निवोरस कौन होते हैं? जो सिर्फ और सिर्फ आपके मीट खाते हैं। और हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है मतलब कि ये किसी पे डिपेंड करते हैं, अपने आप अपना खाना नहीं बनाते। हर्बीवोरस जो ओनली प्लांट्स खाते हैं, जैसे हमारी गऊ माता, ठीक है। ओमनीवोरस जो दोनों खाते हैं, जैसे कि हम हम ओमनीवोरस है कि कई लोग वेजिटेरियन मतलब पत्ते वत्ते भी खाते हैं, लेंटिल्स वगैरह, सब्जियां वब्जियां, और कई ऐसे हैं जो मीट वगैरह भी खाते हैं। तो humans are considered to be the omnivorous. Saprophytic क्या होता है? तो अगर हम सेप्रोफिटिक की बात करें तो सेप्रोफिटिक वो टाइप के लोग होते हैं जो वो टाइप के ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना किसी डेड एंड डिकेइंग मैटर्स या फिर प्लांट्स या फिर एनिमल्स इन सबसे बनाते हैं। जैसे कि अब अगर आ, हम सबसे पहले इसकी थोड़ी सी हल्की सी डेफिनेशन लिख लेते हैं, nutrition from dead and decaying plants and animals, ठीक है, dead and decaying plants and animals से खाते हैं। जैसे कि कुछ एग्जांपल अगर हम देना चाहें इसके तो मशरूम होता है आपका और फंजाई होता है, ठीक है। अब देखिए कईयों के दिमाग में डाउट आएगा और अगर नहीं आ रहा है तो ये गलत बात है। <laughs> तो असल में क्या होता है, अगर आपके डाउट आता है कि फंजाई, अगर हम फंजाई की बात करें तो फंजाई का अगर आप कलर देखते हैं तो fungi is in green colour, ठीक है। तो हमने कहा कि जो ग्रीन कलर के होते हैं वो तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन फॉलो करेंगे और ऑटोट्रॉफिक में स्पेसिफिकली वो फोटोसिंथेसिस फॉलो करेंगे, ठीक है। तो बात बिल्कुल सही है। तो असल में क्या है ना, आपकी जितनी फंजाई की वैरायटी है, फंजाई की बहुत सारी वैरायटी है। जैसे कि अगर मैं टाइप्स ऑफ फंजाई यहाँ पे लिखने बैठूँ, टाइप्स ऑफ फंजाई अगर लिखने बैठूँ तो बहुत सारी आ जाएगी। जैसे कि आपकी है बसीडियोमाइकोटा, फिर होती है जाइगोमाइकोटा, ठीक है, फिर आता है आपका सैक फंजाई या फिर यूमाइकोटा, ठीक है, बहुत सारी है। और इनमें से जो ये सारी की सारी मैंने टाइप्स लिखी है ना, इनमें से एक भी आपकी ऐसी नहीं है जो ग्रीन कलर की है। और असल में जो आप ग्रीन कलर की देखते हो वो जनरली किस में देखते हो, ब्रेड में देखते हैं। आपने तो ब्रेड वाला ही एक्सपेरिमेंट करा है। तो ब्रेड में जो फंजाई होती है ना, उसका भी अपना एक नाम है। उसका क्या नाम है? राइजोपस स्टोलिनिफर।
ये आपकी ब्रेड वाली फंजाई है जो ग्रीन कलर की है। तो ये तो चलिए जो ग्रीन कलर की है वो तो चलो आपकी वो कर लेगी, क्या बोलते हैं उससे यूज़, मतलब ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन और फोटोसिंथेसिस से अपने खाना बना देगी। बट ये Basidiomycota, Zygomycota, sac fungi, Eumycota, इतनी सारी ये जो फंजाई है जो है ही नहीं ग्रीन कलर की, तो वो कैसे खाएगी? तो मेजरली जो फंजाई आती है वो फंजाई आपका हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन फॉलो करती है। कुछ ही ऐसी फंजाई है जो ऑटोट्रॉफिक करती है, जैसे कि राइजोपस, ठीक है। चलिए, तो सेप्रोफिटिक होपफुली आपको समझ आ गया होगा। और अगर पैरासिटिक की बात करें तो पैरासिटिक वो, वो न्यूट्रिशन फॉलो करते हैं वो टाइप के ऑर्गेनिजम्स जो आपकी बॉडी मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म से न्यूट्रिशन लेते हैं। तो हम बोल सकते हैं takes nutrition from the living organisms, ठीक है। अब जैसे कि कुछ एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहे पैरासिटिक न्यूट्रिशन का, तो एग्जाम्पल हम ले सकते हैं आपकी जो लीचेज होती है, ठीक है, वो आपके बॉडी में चिपक जाती है और आपका खून चूसती रहती है। तो न्यूट्रिशन आपके वो खून चूसने से ले रही है, ठीक है। तो मतलब सीधा लिविंग ऑर्गेनिज्म में चिपक के आपका न्यूट्रिशन, वो अपना न्यूट्रिशन कंज्यूम कर रही है। लीचेज होती है, फिर लाइस जो जुएँ होती है आपके सर में, वो आपके स्कैल्प में एकदम चिपक जाता है और खून चूसता रहता है, ठीक है। तो वो भी एक तरीके का आपका पैरासिटिक है क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिज्म से वो आपका ले रहा है। नहीं तो आपने डाइवर्सिटी चैप्टर में पढ़ा हुआ है टेप फॉर्म, टेप फॉर्म भी एक तरीके का पैरासिटिक न्यूट्रिशन फॉलो करता है, ठीक है। ऐसे बहुत तरीके के हैं एसेट्रा। तो ये हमने एक तरीके से डिवाइड कर दिया अलग अलग कि ऑटोट्रॉफिक है ऑटोट्रॉफिक के पार्ट्स, ठीक है, हेट्रोट्रॉफिक है हेट्रोट्रॉफिक के पार्ट्स, ठीक है। तो अब होपफुली ये तो आपको समझ आ गया होगा। अब इनके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात आती है ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। न्यूट्रिशन, ठीक है। तो अगर हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की बात कर रहे हैं तो साफ सीधी बात है वही ऑटो आया है मतलब खाना खुद बनाएंगे। तो सिंपल इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। It is a type of nutrition where the inorganic material such as CO2, water and minerals, कुछ minerals, ठीक है, are utilized To prepare organic food by the process of photosynthesis. ठीक है, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से, जनरली फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से आपके वो जो इनऑर्गेनिक मटेरियल है, जैसे कि सी ओ टू वो लेते हैं, वाटर वो ज़मीन से लेते हैं और वाटर के साथ साथ कुछ मिनरल्स भी उनको मिल जाते हैं। ठीक है, तो उनसे वो जो खाना बनाते हैं ऑर्गेनिक फूड, ऑर्गेनिक फूड से मेरा क्या मतलब है? ऑर्गेनिक फूड से मेरा मतलब है कार्बोहाइड्रेट्स। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स बोलिए या फिर ग्लूकोज बोलिए। ठीक है, क्योंकि फाइनली कुछ भी अगर आप खाते हैं, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, हम उसको ग्लूकोज कंसिडर करते हैं। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स, ऑर्गेनिक फूड से मेरा मतलब है कार्बोहाइड्रेट्स या फिर glucose by the process of photosynthesis, simple. ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं कि ऑर्गेनिजम्स जो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन फॉलो करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफ्स। ठीक है, तो simple organisms which follows autotrophic nutrition are termed as autotrophs. ठीक है, ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं हम उन्हें। तो अब अगर हम बात करें, इतना सारा हम डिस्कस कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत हम फोटोसिंथेसिस की भी बात कर लेते हैं कि असल में फोटोसिंथेसिस होता क्या है, किस तरीके से प्लांट करता है फोटोसिंथेसिस। वैसे तो आपको पता ही होगा, ये तो सिंपल सा ही टॉपिक है। ठीक है, तो फोटोसिंथेसिस, तो फोटोसिंथेसिस क्या है? सबसे पहले तो फोटोसिंथेसिस एक तरीके का प्रोसेस है जो कौन करते हैं? ऑटोट्रॉफ्स करते हैं। ऑटोट्रॉफ्स क्या करते हैं? आपका सी ओ टू लेते हैं, वाटर लेते हैं और कुछ मिनरल्स लेते हैं और वो कन्वर्ट करते हैं उन्हें किसमें? ग्लूकोज में या फिर कार्बोहाइड्रेट्स आप बोल सकते हैं, in the presence of sunlight. ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। It is the process where autotrophs takes in CO2, water and some minerals and convert it into carbohydrates. मैं कार्बोहाइड्रेट्स इसलिए मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि आपकी बुक में कार्बोहाइड्रेट्स ही मेंशन है। ठीक है, नहीं तो आप ग्लूकोज भी लिख सकते हैं। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स या फिर glucose in the presence of sunlight and chlorophyll, chlorophyll भी तो होता है, ठीक है। तो इसकी इक्वेशन देख लेते हैं कि असल में वो किस तरीके से बनता है। इक्वेशन, सबसे पहले प्लांट क्या लेता है, प्लांट सी ओ टू कंज्यूम करता है, ठीक है, और वाटर और कुछ मिनरल्स, ठीक है, और in the presence of sunlight, sunlight and chlorophyll वो क्या करता है, वो अपना खाना बनाता है। और वो खाना किस फॉर्मेट में होता है, in the form of glucose या फिर कार्बोहाइड्रेट्स, और ऑक्सीजन रिलीज करता है और कुछ अमाउंट ऑफ वाटर, ठीक है। तो अगर हम बैलेंस करने बैठे इसे तो ये आपकी हो गई बैलेंस, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गई आपकी इक्वेशन, और ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, थोड़ा सा याद रखना है इसे, क्योंकि अगर बाई चांस वो कोई क्वेश्चन आए कि फोटोसिंथेसिस आपको एक्सप्लेन करना है, तो ये तो आप बचपन में भी करते आ रहे थे, फोटोसिंथेसिस होता गया है। अब अगर आप इक्वेशन के साथ समझाएंगे तो थोड़ा सा इम्प्रेसिव रहेगा, साथ ही साथ आपके सिलेबस में भी है तो बेटर रहेगा। तो चलिए कुछ नोट लिखते हैं। नोट है आपका कुछ इस प्रकार, जैसे कि नोट नंबर वन कि असल में क्या होता है ना, जब आपके प्लांट्स में, अगर हम स्पेसिफिकली प्लांट्स की बात करें तो कुछ अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स वो जब प्रोड्यूस करते हैं, ये आपका क्या है, ये आपका कार्बोहाइड्रेट्स है, या फिर आप इसे ग्लूकोज भी कह सकते हैं। असल में ग्लूकोज का ही फॉर्मूला है, ठीक है। तो अगर जो कार्बोहाइड्रेट्स है आपकी, मतलब प्लांट्स की बॉडी में जो कार्बोहाइड्रेट्स है और वो यूज़ नहीं हुए, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो स्टोर हो जाते हैं in the form of starch. आपकी जो, अ, प्लांट की बॉडी है, प्लांट की बॉडी में वो स्टोर हो जाते हैं स्टार्च की फॉर्मेट में। वहीं अगर हम, हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स में जो कार्बोहाइड्रेट्स वो प्रोड्यूस करते हैं या फिर वो जो ग्लूकोज प्रोड्यूस करते हैं, वो क्या अगर यूटिलाइज नहीं हुआ ऑन द स्पॉट तो वो स्टोर हो जाएगा in the format of glycogen, ठीक है। तो यही हमारा नोट है कि सबसे पहले इन प्लांट्स द कार्बोहाइड्रेट्स, इसको अलग कर देते हैं, ठीक है, carbohydrates which are not used immediately is stored in the form of starch. ठीक है, एक थोड़ा सा इम्पोर्टेंट नोट है। वहीं अगर हम एनिमल्स की बात करें, in animals in the form of, पूरा नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, पूरा आप ये लिख लेना, इन द फॉर्म ऑफ किसके फॉर्म में, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन के फॉर्मेट में सेव होता है। ठीक है, चलिए ये हो गया आपका नोट। अब अगर हम स्टेप्स देखें कि असल में स्टेप्स ऑफ फोटोसिंथेसिस आते नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है? स्टेप वन होता है आपका absorption of light energy. Light energy में मैं यहाँ स्पेसिफिकली सनलाइट की बात कर रहा हूँ, बाय क्लोरोफिल। ठीक है, क्लोरोफिल क्या है? क्लोरोफिल आपका वो जो ग्रीन से कलर का पिगमेंट होता है। क्लोरोफिल वो चीज़ है जिसकी वजह से आप लीव्स को ग्रीन देख पाते हैं। ठीक है, अगर लीव्स आपकी ग्रीन नहीं है तो फिर उसमें क्लोरोफिल नहीं है। ठीक है, तो ये आपका स्टेप वन है कि वहाँ से सबसे पहले क्लोरोफिल कुछ आपका लाइट एब्जॉर्ब करेगा। फिर क्या होता है, तो दूसरे स्टेप में दो प्रोसेसेस होते हैं। क्या सबसे पहली प्रोसेस होती है आपकी जो लाइट एनर्जी है वो कन्वर्ट हो जाती है आपकी केमिकल एनर्जी में। ठीक है, केमिकल एनर्जी में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी आपने इक्वेशन की फॉर्मेट में देखा आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं। ठीक है, तो वो आपकी लाइट एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है केमिकल एनर्जी में। और वहीं अगर मैं दूसरी चीज़ देखूं कि लाइट एनर्जी कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी के फॉर्मेट में, और क्या होता है, तो और ये होता है कि आपका जो वाटर है, वाटर वो सिंपल ब्रेक हो जाता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, और जब वो ऑक्सीजन में ब्रेक होता है तो यही ऑक्सीजन है जब प्लांट अपने ऑक्सीजन छोड़ते हैं और हम ऑक्सीजन वो यूटिलाइज करते हैं। ठीक है, तो ये आपके दो प्रोसेसेस है जो स्टेप टू में होता है। वहीं जब हम स्टेप थ्री की बात करें तो स्टेप थ्री में कुछ नहीं, आपका सिंपल जो कार्बन डाइऑक्साइड है जो उन्होंने ली थी कार्बन डाइऑक्साइड, वो रिड्यूस हो जाती है। रिड्यूसेस किसमें, कार्बोहाइड्रेट्स में। कार्बोहाइड्रेट्स में बार बार कह रहा हूँ कि असल में मैं कार्बोहाइड्रेट्स यहाँ क्यों लिख रहा हूँ, इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि आपके एनसीईआरटी बुक में ग्लूकोज मेंशन नहीं है, कार्बोहाइड्रेट्स मेंशन है। ठीक है, वरना आप ग्लूकोज भी लिख सकते हैं। तो बेटर वही है कि आप एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग चले, क्योंकि अगर मैम ने बाई चांस ग्लूकोज गलत कर दिया तो आप दिखा नहीं सकते। वहीं अगर मैम ने अगर कार्बोहाइड्रेट्स गलत कर दिया तो आप बुक दिखा सकते हो कि मैम ये देखिए एटलीस्ट इस बुक में लिखा हुआ है कार्बोहाइड्रेट्स, तो मेरा गलत नहीं है। ठीक है, तो चलिए अब नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ क्या है, नेक्स्ट चीज़ भी एक तरीके से नोट है।
वो नोट क्या है कि आपको क्या लगता है कि जितने भी सारे के सारे प्लांट्स हैं, अभी तक हम क्या सुनते हैं, यही सुनते हैं कि जितने भी सारे के सारे प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, वो अपना खाना लाइट के प्रेजेंस में बनाते हैं, है ना। और तभी बना के जैसी रात हो जाती है, रात को वो सो जाते हैं और उनका नॉर्मल प्रोसीजर के अकॉर्डिंग वो ऑक्सीजन लेने लग जाते हैं, ठीक है, ये हमें पता है। बट असल में क्या होता है, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जैसे कि अगर हम डेजर्ट देखें, ठीक है, डेजर्ट में जो प्लांट्स हैं ये एक्सेप्शन है। डेजर्ट में जो आपके प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, वो अपने डे और नाइट दोनों यूटिलाइज करते हैं खाना बनाने में। कैसे? वो क्या करते हैं, वो नाइट में, नाइट में वो क्या करते हैं, वो takes C O two and prepare some intermediate, ठीक है, कुछ एक इंटरमीडिएट आप ये समझिए कि, अ, कच्चा खाना, मतलब कच्चा सा खाना बना देते हैं, काइंड ऑफ इंटरमीडिएट बनाते हैं। फिर डे में वो क्या करते हैं, डे में अब देखिए जब वो खाना आया तो खाना को पकाएगा कौन, पकाएगा तो तभी जब एनर्जी मिलेगी। तो एनर्जी वो कहाँ, अब दिन आ गया मतलब कि लाइट होगी, तो लाइट में क्या होता है, एनर्जी एब्जॉर्ब्ड बाय क्लोरोफिल, ठीक है, क्लोरोफिल क्या करता है दिन में आपकी वो एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये थोड़ा सा एक्सेप्शन है डेजर्ट प्लांट्स में कि असल में वो अपना दिन और रात दोनों यूटिलाइज करते हैं खाना बनाने में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ दिन दिन में खाना बना लिया और तभी पेट भर के खा लिया, ठीक है। रात को वो सी ओ टू लेते हैं और अपना इंटरमीडिएट बनाते हैं और दिन में वो एनर्जी लेते हैं जिससे कि क्लोरोफिल, अ, मतलब लाइट एनर्जी उन्हें मिलेगी। क्लोरोफिल वहाँ से आपकी लाइट एनर्जी को वो केमिकल एनर्जी में चेंज कर देगा और वहीं सी ओ टू फिर रिड्यूस हो जाएगी आपकी कार्बो, अ, कार्बोहाइड्रेट्स में, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा सा इम्पोर्टेंट नोट है, ठीक है। तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब एक डायग्राम आता है आपका, डायग्राम क्या है वो, वो डायग्राम है आपका स्टोमेटा का, और थोड़ा सा इम्पोर्टेंट डायग्राम है, ठीक है, क्योंकि डायग्राम जितने भी बायो में है ना, बायो तो मेन इसीलिए है कि भाई डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो बायो बनी है, सारे के सारे डायग्राम ही तो है उसमें, तो डायग्राम आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। ये स्टोमेटा का गार्ड सेल है, ठीक है, और यहाँ पे आपके होते हैं एपिडर्मल सेल, ये हो गया आपके एपिडर्मल सेल, और यहाँ पे ये होते हैं आपके क्लोरोप्लास्ट, ये न्यूक्लियस और ये क्लोरोप्लास्ट, ये न्यूक्लियस और ये क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। तो अगर हम इसे लेबल करें तो सबसे पहले ये क्या है आपके एपिडर्मल लिख लीजिए, एपिडर्मल सेल, ठीक है। और अगर हम इनकी बात करें तो ये क्या है भाई, ये है आपके गार्ड सेल, ठीक है, ये क्या है? ये है आपका क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, असल में जो ग्रीन पिगमेंट है वो ग्रीन पिगमेंट क्या है? आपका क्लोरोफिल। और उस क्लोरोफिल में क्या होता है, आपके अंदर जो लीव्स है, लीव्स के अंदर स्टोमेटा रहते हैं, जिनकी वजह से उनके exchange of gases take place होता है। चलिए, तो कहाँ तक हो गया? क्लोरोप्लास्ट हमने कर लिया, ये हो गया, ये आपका है न्यूक्लियस। ठीक है, और ये क्या है आपका? ये है आपका स्टोमेटल पोर्स। ठीक है, अब ये एक तरीके से आपका ओपन, आपका ओपन स्टोमेटल डायग्राम है, ओपन स्टोमेटा। ठीक है, एक तरीके से ओपन स्टोमेटा है। क्लोज स्टोमेटा कैसा होगा? क्लोज स्टोमेटा इस तरीके से होगा कि जो पोर है वो पोर इतना विजिबल नहीं होगा, यहाँ से जाएगा ये इतना विजिबल नहीं होगा, ये आपका क्लोज स्टोमेटा बन जाता है। तो ये आपका डायग्राम हो जाता है स्टोमेटा का। ठीक है, चलिए ये तो हो गया ओपन स्टोमेटा वगैरह। अब देखिए एक और नोट लिखिए, वो नोट क्या है कि असल में क्या है, आपने देखिए आपको पता है स्टोमेटा कहाँ प्रेजेंट होगा, जहाँ ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर मतलब क्लोरोफिल, क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है? लीव्स में। तो स्टोमेटा आपकी लीव्स में प्रेजेंट होता है। तो लीव्स में क्यों प्रेजेंट होता है? क्योंकि वहाँ पे exchange of gases take place. अब देखिए लीव्स से आपने कई बार देखा होगा, जब आप सुबह पार्क में जाते हैं या कहीं पर भी सुबह आपने कोई भी आपके घर में अगर कोई प्लांट लगा हुआ है तो उनकी लीव्स अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सुबह कुछ वाटर लॉस भी होता है। ठीक है, तो असल में सिर्फ स्टोमेटा ही रिस्पॉन्सिबल नहीं है, क्योंकि देखिए वाटर लॉस भी हो रहा है वहाँ से, वहाँ से अगर आप गैसेस को भी एक्सचेंज करेंगे तो इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा एक प्लांट के लिए हर एक चीज़ करना। तो स्टोमेटा ही रिस्पॉन्सिबल नहीं है गैसेस के लिए। काफ़ी सारे जैसे कई प्लांट्स होते हैं जो स्टेम से भी आपकी गैसेस एक्सचेंज कर लेते हैं, कई होते हैं जो रूट से भी एक्सचेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम बोलें कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए सिर्फ स्टोमेटा रिस्पॉन्सिबल है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके स्टोमेटा सिर्फ एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बाकी पार्ट्स भी रिस्पॉन्सिबल है। क्यों? क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा वाटर लॉस भी होता है। तो यही आपका नोट है। क्या नोट है कि only stomata, only stomata is not responsible for the exchange of gases since a lot of Water comes out too, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वाटर लॉस भी करता है स्टोमेटा, ठीक है। स्टोमेटा से ही आपका जो पानी होता है जो लीव्स में आ जाता है, जिनको आप ओस कहते हैं, ओस की बूंदें, ठीक है, वो स्टोमेटा की वजह से ही होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ स्टोमेटा ही रिस्पॉन्सिबल है एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए, ठीक है, आपके स्टेम रूट्स वगैरह से भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो सकता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन है जो आप खुद करेंगे, देखते हैं कर पाते हैं कि नहीं। असल में ये नाइन से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो नाइन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है और क्वेश्चन वो कुछ इस प्रकार है कि how plants takes nitrogen as they are essential element used in synthesizes of proteins and other compounds, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि प्लांट्स जो है वो नाइट्रोजन कैसे लेते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन क्योंकि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नाइट्रोजन क्या करता है, नाइट्रोजन सिंथेसाइजेस ऑफ प्रोटीन करता है, क्योंकि प्रोटीन्स आपका क्या है, proteins are the building blocks, ठीक है, building blocks of an organism. तो चाहे प्लांट हो चाहे ह्यूमन बीइंग हो, प्रोटीन्स आर एसेंशियल्स, तो उसके लिए नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो आपको ये इस तरीके से बताना है कि प्लांट नाइट्रोजन किन किन तरीके से लेता है, क्या क्या तरीके हैं प्लांट्स को नाइट्रोजन लेने के, ठीक है। अगर आपको नाइट्रोजन साइकिल याद है नाइन्थ क्लास की तो आप ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए और कुछ होमवर्क की बात करते हैं। तो question number one, question number two, question number three, question number four, page number ninety five, ये आपके लिए होमवर्क है। आसान से क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है कि why is the diffusion insufficient to meet the oxygen requirement for the multicellular organism like humans. तो ये कहता है कि असल में डिफ्यूजन आपको पता होना चाहिए, डिफ्यूजन का क्या मतलब होता है। डिफ्यूजन सिंपल ये होता है कि जिस तरीके से मैंने आपको पानी का बताया था ना कि ये पानी का अगर टैंक है, यहाँ पे पानी यहाँ तक भरा है और यहाँ पे पानी अगर यहाँ तक भरा है, कम भरा है उससे, तो क्या होगा, यहाँ से इधर जाएगा, मतलब हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ आपका पानी फ्लो करेगा। उसी तरीके से जो गैसेज है, जब गैसेज फ्लो आपकी करती है, ठीक है, from the higher concentration to the lower concentration, तो हम बोलते हैं कि असल में वो आपका डिफ्यूजन है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि जब एक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे कि अगर एक सिंगल सेल है उसके पास, ठीक है, ये एक सेल है उसके पास, तो उसका एक्सचेंज ऑफ गैसेस डिफ्यूजन से चल जाता है। जैसे कि वो चाहे यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस मतलब यहाँ पे उसका हायर कंसंट्रेशन है और सेल को गैस चाहिए तो वहाँ पे लोअर कंसंट्रेशन है, तो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन फ्लो करेगा।
ठीक है, तो जिसकी वजह से गैस एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को आसानी से एक्सचेंज ऑफ गैसेस डिफ्यूजन से हो जाता है। बट अगर हम मल्टी सेलुलर की बात करें तो वो डिफ्यूजन से नहीं कर पाता, उसके लिए एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस बनाई गई है, क्या? रेस्पिरेशन। वो प्रॉपर रेस्पिरेशन एक प्रोसेस करता है, तब जाके वो एक्सचेंज ऑफ गैसेस कर पाता है। तो ऐसा क्यों, डिफ्यूजन से क्यों नहीं कर सकता? तो डिफ्यूजन से इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि लेट से ये हमारा ह्यूमन बीइंग का शरीर है, ठीक है, अटपटा सा शरीर है पर शरीर है, ठीक है। तो ये शरीर है, यहाँ पे हमारे मल्टीपल सेल्स हैं, क्योंकि हम तो मल्टी सेलुलर है, हम तो सिंगल सेलुलर है नहीं, ठीक है। अब देखिए मल्टी सेलुलर जब हम है तो यहाँ पे अगर हम डिफ्यूजन की बात करें तो यहाँ हायर कंसंट्रेशन होगा और सेल में लोअर कंसंट्रेशन होगा, तो कहाँ से कहाँ गैस फ्लो करेगी, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन फ्लो करेगी। अब देखिए मल्टी सेलुलर की अगर हम बात कर रहे हैं तो मल्टी सेलुलर में देखिए आ, हो सकता है इसको मिल जाए प्रॉपर तरीके से गैस, यहाँ पे एक्सचेंज हो गई, फिर हो सकता है यहाँ से अगर एक्सचेंज हो रहा तो ये इसमें एक्सचेंज हो गई, बट हर एक सेल की बात करें तो हर एक सेल को उतना डिफ्यूजन से नहीं मिल पाता, ठीक है। जैसे कि अगर हम बीच वाले सेल की बात करें तो बीच वाला सेल कैसे एक्सचेंज करेगा, वो तो किसी सरफेस से लिंक्ड ही नहीं है। तो इसीलिए मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में मल्टीपल सेल होते हैं जो हर एक जगह स्कैटर्ड रहते हैं, ठीक है, और हर एक कोई अपनी सरफेस से कोई अटैच नहीं होता इतना, और जो सरफेस से अटैच होता है उनके लिए तो ठीक है, वो तो डिफ्यूजन से हो जाएगा, बट आपको हर एक सेल में आपको रेस्पिरेशन करवाना है, हर एक सेल में एक्सचेंज ऑफ गैसेज होना चाहिए, ठीक है, तभी आपकी बॉडी वर्क करेगी। तो इसीलिए डिफ्यूजन मल्टी सेलुलर के केस में एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा ब्लंडर है, ठीक है। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। What criteria do we decide that something is alive, ये तो आपको खुद ही लिखना है, ठीक है, एक type of value based question है। What are the outside raw material used for an organisms, तो वो कह रहा है कि आउटसाइड जो ऑर्गेनिज्म मतलब जो आप रॉ मटेरियल खाते हो वो ऑर्गेनिज्म के लिए किस तरीके से यूज़फुल है। तो आप लिख सकते हैं कि it provides energy to maintain the body processes, ठीक है, बॉडी के अंदर जो भी प्रोसेसेस चल रही है, लाइफ प्रोसेसेस चल रही है, उसको मेंटेन करने के लिए हेल्प करता है, and they are needed to prevent the damages of the body, ठीक है। बॉडी के जो भी डैमेजेस है, जैसे कि लेट से अगर आपको कट पड़ गया है, तो कट पड़ने के लिए अगर आप खाना ढंग से नहीं खा रहे हैं तो खाना नहीं खा रहे हैं तो आपके सेल्स ढंग से नहीं बढ़ रहे, तो सेल्स नहीं बढ़ रहे हैं तो क्या हो रहा है, जैसे कि आपको पता है अगर आपका ब्लड बाहर निकल रहा है तो एक चीज़ रिस्पॉन्सिबल है जो ब्लड क्लॉटिंग करवाती है, वो चीज़ क्या है, वो चीज़ है आपकी प्लेटलेट्स, ठीक है। तो खाना ढंग से नहीं खाएंगे तो सेल्स ढंग से नहीं बनेंगे, सेल्स ढंग से नहीं बनेंगे तो आपके प्लेटलेट्स नहीं होंगे, प्लेटलेट प्लेटलेट्स नहीं होंगे तो आपका जो ब्लड है वो बहता रहेगा, बहता रहेगा। और अगर ब्लड इतना ज़्यादा लॉस हो गया तो हो सकता है आपको चक्कर आ जाए काफ़ी सारा, आ, क्योंकि ब्लड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी बॉडी के लिए, ठीक है। तो खाना इसीलिए भी इम्पॉर्टेंट है ताकि कि आपके damages of the body protect जो भी डैमेजेस है आपकी बॉडी में वो हम डील कर सकें। उसके साथ साथ आपका एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि कि बॉडी के अंदर वो जो लाइफ प्रोसेस है वो चल सके, ठीक है। What processes would you consider essential for maintaining the life? क्या क्या प्रोसेसेस है जो आप एसेंशियल मानते हैं? तो रेस्पिरेशन है, डाइजेशन है, एक्सक्रीशन है, रिप्रोडक्शन है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ये सारी प्रोसेसेस आप लिख सकते हैं, ठीक है। और होमवर्क क्या दे सकते हैं आपको, ये होमवर्क है, ठीक है। और बैक एक्सरसाइज में आपके लिए क्वेश्चन नंबर थ्री एमसीक्यू है और क्वेश्चन नंबर सेवेंथ ये आपके लिए होमवर्क है बैक एक्सरसाइज का, पेज नंबर 113, ठीक है। तो चलिए आज की देखिए, एक होमवर्क हमेशा बायो में रहेगा कि आप जो भी पढ़ रहे हैं, चाहे वो लास्ट क्लास का है चाहे आज क्ला-, आज जो पढ़ा है, वो आपको लास्ट क्लास का भी रिवाइज़ करना है, स्टार्टिंग से आपको पूरा रिवाइज़ करना है, ठीक है। रिवाइज़ करते रहना है, क्योंकि बायो में मेन चीज़ यही है कि आपको हर एक टर्म का मतलब पता होना चाहिए और वो चीज़ किस तरीके से हो रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप रट्टा मारें, आप समझ भी ले, समझ भी लीजिए, वो ज़्यादा बेट, बेटर है, बट आपको रिवाइज़ करते रहना है, ठीक है। तो हमेशा ये होमवर्क रहेगा, चाहे मैं लिख रहा हूँ या नहीं लिख रहा, ठीक है। तो ये ज़रूर करना है कि हमेशा आपको वो नोट्स रिवाइज़ करना है, क्योंकि जितना आप नोट्स रिवाइज़ करेंगे उतना ज़्यादा आपके दिमाग में वो चीज़ बैठी रहेगी। तो चलिए आज की वीडियो के लिए बस इतना ही।